नमस्कार दोस्तों, मैं आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel nifty India में। तो फ्रेंड्स, मैं प्रमोद पांडे आज फिर से आपके सामने एक ironfly पर एक वीडियो लेकर आया हूं। उस वीडियो को लाने का जो मेन कारण है कि जो मेरी लास्ट वीडियो थी ironfly पे, जिसमें मैंने आपको उसे एडजस्ट करके मैनेज करके वो दिखाया था कैसे हम लॉस फ्री कर सकते हैं, तो उस पर काफ़ी सारे कमेंट्स आए, जिसमें एक और हमारे सब्सक्राइबर हैं संदेश अग्रवाल जी, उन्होंने दस मार्च को, ये आप देख रहे होंगे कमेंट्स में कि दस मार्च को ट्रेड डालने के लिए रिक्वेस्ट की है कि ये अट्ठारह मार्च वाली जो एक्सपायरी है इस पे मैनेज कर दिखाएं। अब जाहिर सी बात है संदेश जी ने अगर ये रिक्वेस्ट की है तो काफ़ी वॉलेटाइल वीक होगा और सबके माइंड में यही रहता है कि हम वॉलेटाइल वीक्स पे ही अपना माइंड ले जाते हैं, जबकि मैंने लास्ट वीडियो में भी बताया था कि हमें ज़्यादा मतलब उन वीक्स या उन मंथ्स को लेकर हमें ज़्यादा अपने अंदर फियर नहीं पैदा करना है, जिसकी वजह से हम अपने मार्केट में ट्रेड ही ना कर पाएँ। अगर हम ऐसे अपने आप को मैनिपुलेट करते रहेंगे, फियर्स को अपने अंदर लाते रहेंगे, तो कहीं ना कहीं हमारी ट्रेडिंग पर उसका असर आएगा और हम एक सक्सेसफुल ट्रेडर नहीं बन पाएंगे। प्रॉफिट एंड लॉस दोनों लगे रहता है मार्केट में, तो मे बी प्रॉफिट हो मे बी लॉस हो, वो अपनी जगह है, लेकिन हमें अपने रूल्स फॉलो करने चाहिए। तो फ्रेंड्स ठीक है, मैं उसे सिमुलेट करके दिखाता हूँ आपको कि क्या हम उसे मैनेज कर पाते अपने रूल्स के साथ। तो हम चलते हैं मार्च में, अट्ठारह मार्च की एक्सपायरी रखनी है हमें, तो अट्ठारह मार्च का ये रहेगा, दस को हमें ट्रेड डालनी है। अट्ठारह मार्च की नहीं है एक्सपायरी, सत्रह मार्च की है, तो हम सत्रह मार्च को ले लेते हैं। और थ्री ट्वेंटी पे जैसा हम लोग ट्रेड डालते हैं, उनकी रिक्वेस्ट भी थ्री ट्वेंटी है, तो थ्री ट्वेंटी पे हम bank nifty को देखते हैं। तो फ्रेंड्स आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं जो हमारा एटीएम चल रहा है चौंतीस हज़ार चार सौ सतहत्तर है, तो इसे हम चौंतीस हज़ार पाँच सौ ले लेते हैं। और जैसा कि ironfly क्रिएट करते हैं, चौंतीस हज़ार सात सौ सॉरी थर्टी फोर फाइव हंड्रेड का पुट और थर्टी फोर फाइव हंड्रेड का कॉल दोनों सेल कर रहे हैं। दोनों में आप देख सकते हैं हमें ऑलमोस्ट फोर्टीन हंड्रेड रुपीज़ का प्रीमियम कलेक्ट हुआ है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि हम दो सौ तीन सौ पॉइंट फार जाते हैं, तो हम दो सौ पॉइंट ही फार चलते हैं, अभी तीन सौ पॉइंट भी ले सकते हैं जैसा हमें सही लगे। तो फोर्टीन हंड्रेड है तो हम तीन सौ पॉइंट ऑलमोस्ट सत्रह सौ, तो हम बत्तीस चौंतीस पाँच सौ, तैंतीस पाँच सौ, बत्तीस आठ सौ, बत्तीस आठ सौ को बाई कर लेते हैं फ्रेंड्स। और आगे हमारा आएगा चौंतीस पाँच सौ, पैंतीस पाँच सौ, छत्तीस दो सौ, छत्तीस दो सौ को बाई कर लेते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, हमारी ironfly क्रिएट हो चुकी है जिसमें हमें ऑलमोस्ट पच्चीस छब्बीस हज़ार समथिंग का प्रॉफिट शो हो रहा है और सिक्सटीन थाउजेंड का लॉस शो हो रहा है। फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता है हमारे रूल्स के अकॉर्डिंग हमें किसी भी कंडीशन में या तो आ, हमें सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस के साथ हमें ट्रेड को मैनेज करना होता है कि अपोजिट डायरेक्शन में, और अगर क्या कहते हैं ये हम जिस आ, हम जो ऑफ मार्केट ये सिमुलेशंस कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है हमें इस समय लाइव सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस नहीं पता है, तो हम ये मान के चलेंगे कि चौंतीस हज़ार हमारा सपोर्ट है और पैंतीस हज़ार हमारा रेजिस्टेंस है। तो चौंतीस हज़ार या पैंतीस हज़ार अगर मार्केट पहुंचता है फ्राइडे को तो हम ट्रेड को एडजस्ट करेंगे, नहीं तो इवनिंग में लास्ट में जाते जाते हम एडजस्ट करेंगे। तो देखते हैं फ्रेंड क्या होता है। प्राइस चार सौ पे है, आधे आधे घंटे बढ़ाते हैं, छः सौ बाईस, छः सौ चौरानवे, पाँच सौ इकतीस, ऑलमोस्ट हम चौंतीस पाँच सौ के सराउंडिंग ही चल रहे हैं। आप देख सकते हैं फ्रेंड स्क्रीन पे ऑलमोस्ट हम चौंतीस पाँच सौ के आसपास ही हैं, चौंतीस पाँच सौ इक्कीस ही है। तीन बीस ऑलमोस्ट हो गए हैं और हम सेम स्ट्राइक प्राइस पे उतने पर ही ऑलमोस्ट फ्राइडे को भी हमें क्लोजिंग मिल रही है। तो अब हम थ्री ट्वेंटी पे अपने जो पुट एंड कॉल थे अब उन्हें हम ब्रेक इवन पर कम से कम ब्रेक इवन पर लाएंगे ही लाएंगे, और अगर हमारा ट्वेंटी परसेंट रूल फॉलो करेगा तो हम उसे और अंदर भी कर सकते हैं फ्रेंड। ठीक है, I hope आप लोगों को समझ में आ रहा होगा कि जो हमारे ब्रेक इवन जो ironfly की कन्वेंशनल फ्लाई होती है उसमें हमें क्या होता है, चौदह सौ प्रीमियम मिलता तो हमें चौदह सौ बैक में हमें हेजेस बाई करने थे। मीन्स हमें चौंतीस पाँच सौ के अगर हमने स्ट्रेडल सेल किया है तो उस कंडीशन में हमें पुट साइड में thirty three one hundred and call side में thirty five four hundred sorry for thirty five nine hundred के हैजेस हमें बाई करने थे, लेकिन हम तीन तीन सौ पॉइंट हमने फॉर बाई किया था। तो अब हमें फ्राइडे इवनिंग में, क्योंकि हम सैटरडे संडे का रिस्क नहीं ले सकते हैं, तो ऑलमोस्ट वहाँ तक तो लाना ही है, thirty three one hundred and thirty five nine hundred तक तो लाना ही है। और अगर हमारे ट्वेंटी परसेंट रूल फॉलो होता है तो हमें और बिलो भी ले आना है और अंदर भी ले आना है। तो पुट साइड चलते हैं। पुट साइड हमारा यहाँ पे आप डिफरेंस देखें ट्वेंटी से कम है, यहाँ भी ट्वेंटी से कम है, यहाँ भी ट्वेंटी से कम है। हमने थर्टी थ्री वन हंड्रेड तक आना चाहिए था कन्वेंशनल फ्लाई के अनुसार, जो हमें हर वीडियो में बताया जाता है, लेकिन हम और नज़दीक भी आ सकते हैं क्योंकि यहाँ पे भी हमारा डिफरेंस ऑलमोस्ट इन दोनों स्ट्राइक प्राइस में ट्वेंटी रुपीज़ से बिलो है।
यहाँ पर हमारा ज़्यादा हो गया है फ्रेंड, तो हम थर्टी थ्री टू हंड्रेड तक आएंगे। ठीक है, सेम इसको एग्जिट कर लेते हैं, जो हमारा हेजेस था thirty two eight hundred. Same thing call side में हमने थर्टी सिक्स टू हंड्रेड ले रखा था, तो वहाँ से देखते हैं हम कितना अंदर आ सकते हैं। वन थर्टी फाइव, ये भी हमारा ट्वेंटी का डिफरेंस है, इसमें भी ऑलमोस्ट ट्वेंटी का डिफरेंस है, यहाँ भी ट्वेंटी का डिफरेंस है। तो फ्रेंड हम थर्टी फाइव नाइन हंड्रेड यहाँ भी आ सकते हैं और इसके आगे हमारा एक्सेस हो जाएगा। चौबीस पॉइंट जा रहे हैं, हमें ट्वेंटी से ज़्यादा नहीं देना। और हम यहाँ पे थर्टी फाइव नाइन हंड्रेड लिया, थर्टी सिक्स टू हंड्रेड को एग्जिट कर देंगे। ठीक है फ्रेंड्स, अब हम चलते हैं नेक्स्ट डे क्या होता है। नेक्स्ट डे मार्केट ऊपर की तरफ गया है। अगर अभी भी हमारा सेम रूल है, थर्टी फाइव हंड्रेड अगर टच होगा तो हम पुट साइड को एडजस्ट करेंगे। ओके फ्रेंड्स, हम पास में लाएंगे क्योंकि मार्केट एक बच्चे की तरह होता है, हमें नहीं पता कब ऊपर जाएगा कब नीचे जाएगा। ऑलमोस्ट नाइन फिफ्टी टू हो चुका है और ये क्रॉस कर गया फ्रेंड। तो अब हम फिर से पुट साइड में देखेंगे कि पुट साइड में हम क्या एडजस्टमेंट कर सकते हैं। हमारी हेजेस कहाँ पे है। ये पुट साइड करने का कारण यही है फ्रेंड कि क्या पता मार्केट यहाँ पे हमें धोखा देने के लिए ऊपर गया हो और फिर रिवर्स आ जाए। तो हमें जो है अपने जो रूल्स हैं वो फॉलो करने हैं। थर्टी थ्री टू हंड्रेड पे हमारी पुट है, तो थर्टी थ्री टू हंड्रेड से देखते हैं हम कहाँ तक आ सकते हैं। यहाँ पे हमारा ट्वेंटी से बिलो हो गया है, यहाँ भी बिलो है, यहाँ भी बिलो है, एट्टी नाइन, और यहाँ भी बिलो है। थर्टी थ्री सेवन हंड्रेड तक हम लोग जा सकते हैं, लेकिन हमारी शायद पुट साइड में थर्टी थ्री सिक्स हंड्रेड पे ही हम LOSS FREE ऑलमोस्ट हो जाएंगे, देखते हैं। और थर्टी थ्री टू हंड्रेड को हमें एग्जिट करना है। ऑलमोस्ट हम जो है LOSS FREE हो चुके हैं फ्रेंड नीचे की तरफ, और ऊपर हमारा ब्रेक इवन थर्टी फाइव थ्री सेवेंटी है। अब फ्रेंड एनी how case अगर हमारा ब्रेक इवन जो थर्टी फाइव थ्री सेवेंटी है, मतलब ऑलमोस्ट आप थर्टी फाइव फोर हंड्रेड मान के चलें किसी भी कंडीशन में, क्योंकि हमने नीचे की तरफ तो अपनी ट्रेड को एडजस्ट कर लिया है, लेकिन हमें ऊपर भी तो इतना ये तेरह हज़ार रुपये का लॉस नहीं चाहिए ना फ्रेंड। आप देख सकते हैं स्क्रीन पे जब हमने ट्रेड बनाई थी सोलह हज़ार का लॉस था, अभी हमारा मैक्स लॉस थर्टीन थाउजेंड है इधर। लेकिन हमें किसी भी कंडीशन में थर्टीन थाउजेंड का लॉस भी बहुत बड़ा लॉस होता है। हमें थर्टी थाउजेंड का अगर हर ट्रेड में लॉस लेते रहेंगे तो फिर हम मार्केट में सर्वाइव नहीं कर पाएंगे। इसलिए हमारा जो मोटिव रहता है, मेरी वीडियो बनाने का मोटिव भी यही रहता है कि हमें अपने लॉसेस को कम करना है। इसलिए मेरी वीडियोस में मैं मोस्टली LOSS FREE स्ट्रेटजीज या LOSS FREE करने के बारे में ही ज़्यादा आप लोगों से वीडियो में चर्चा करता हूँ। और फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने इस वीडियो को, को पहली बार देख रहे हैं तो आप लोगों को अगर वीडियो पसंद आ रही है तो ज़रूर सब्सक्राइब करें चैनल को, लाइक करें, शेयर करें। और जो मेरे पुराने सब्सक्राइबर हैं उनसे मैं निवेदन करूंगा कि ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और लाइक करें, जिससे हमें भी मोटिवेट होंगे फ्रेंड। तो अब हमें जो मैंने आपको बताया थर्टी फाइव फोर हंड्रेड अगर पहुंच जाएगा किसी भी कंडीशन में एटीएम, तो हम इस तरफ जो हमारी हैज है उसे हम इमीडिएट बेस पे ब्रेक इवन मतलब थर्टी फाइव फोर हंड्रेड पे शिफ्ट कर देंगे। आप आगे देखें कैसे होता है। अभी कुछ नहीं है, थर्टी फाइव वन फोर्टी चल रहा है, ऑलमोस्ट थ्री हंड्रेड के अबोव अगर पहुंचता है तो हम ब्रेक इवन के आसपास फोर हंड्रेड के आसपास कर देंगे। Two fifty one, two seventy six और ये फ्रेंड टू फिफ्टी मतलब मंडे को दो बजकर पचास मिनट के आसपास ये थ्री एट्टी टू ऑलमोस्ट हमारा एटीएम पहुंच गया है, आप देख सकते हैं। अब हमें करना क्या है, करना कुछ नहीं है फ्रेंड, जो हमारा कॉल साइड का हैज था उसको करना है एग्जिट, और एटीएम मतलब थर्टी फाइव फोर हंड्रेड को करके कॉल को करना है बाय। ठीक है फ्रेंड, अब आप देख सकते हैं हमारी ट्रेड फिर से ऊपर की तरफ पैंसठ सौ लॉस, हमने अपने लॉस को कितना कम कर लिया है। आप जो नॉर्मली iron fly बनाते हैं आप लोगों ने देखा होगा उसमें ऑलमोस्ट हाफ का होता है। जैसे मैक्स प्रॉफिट अगर आपको ये सोलह हज़ार समथिंग दिख रहा है तो लॉस आपको आठ हज़ार नौ हज़ार दिखेगा, लेकिन हमारी ट्रेड में आपको दिख रहा है कि ऑलमोस्ट पैंसठ पैंसठ सौ है। अभी भी हम इसे जाते जाते एक और चीज़ करेंगे फ्रेंड, या आपने ये किया है साथ में ही आप पुट साइड को भी तो देखो, पुट साइड को क्या हम और अंदर ला सकते हैं? भाई हम ये बिल्कुल नहीं सोचेंगे ना, हमें तो अपने रूल फॉलो करने हैं, क्योंकि पुट साइड में अब आप देख रहे हो पुट साइड भी पैंसठ सौ का लॉस है, तो पुट साइड को क्या हम कर सकते हैं एडजस्ट? तो हमारा थर्टी थ्री सिक्स हंड्रेड पे पुट है वन फोर्टी टू रुपीज़। अब हम थर्टी थ्री सिक्स हंड्रेड पे जाके देखते हैं कि क्या ट्वेंटी रूल फॉलो हो रहा है, तो ऑलमोस्ट यहाँ फॉलो हो रहा है फ्रेंड, थर्टीन फोर्टीन पॉइंट्स दे के हमें ऑलमोस्ट फॉलो हो रहा है। हम यहाँ तक आते हैं और ऑलमोस्ट हम फ्री हो सकते हैं। थर्टी थ्री सिक्स हंड्रेड को एग्जिट करना है, ये आप देख सकते हैं फ्रेंड। फिर हम नीचे की तरफ LOSS FREE हो गए हैं और हम ट्रेड को आगे बढ़ाएंगे। इधर हमारा लॉस थोड़ा सा बढ़ा है, पचहत्तर सौ हो गया है, देखते हैं। अब हमारा फिर इस मार्केट को आगे जाने देते हैं। देखें फ्रेंड होता क्या है, आप देखें तुरंत जो है दो सौ तीन सौ पॉइंट डाउन आ गया। तो देखते हैं फ्रेंड आगे क्या होता है।
क्या मार्केट आपका बना ही है एक डायरेक्शन में? देखिए, हो जाने को जा सकता है एक डायरेक्शन में भी, लेकिन हमारी जो कंडीशन है, हमें मार्केट आपको वन वीक में या वन मंथ में तो कई मौके देती है, लेकिन वन वीक में भी एक दो मौके देगी ही देगी आपको अपने रूल्स फॉलो कराने के लिए। अगर आपको मौका मिले, आप इमीडिएट क्या कहते हैं अपने रूल्स को फॉलो करें। दो बज के सात मिनट हो गए ट्यूसडे। अब फ्रेंड आप यहाँ पे देख सकते हैं, एक मिनट मैं हल्का सा तीस मिनट पहले पीछे करता हूँ। आपके थर्टी फोर सेवन सेवन सेवेंटी आया था, आपका मार्केट पहले पैंतीस हज़ार पाँच सौ से ऊपर जा चुका था, रिटर्न आया वो ऑलमोस्ट उसने फिर थर्टी फाइव के नीचे गया और फिर अब वो आपके फाइव हंड्रेड के आसपास आ रहा है। और आप अपने ब्रेक इवन को देखें, आपका ब्रेक इवन है पैंतीस हज़ार छियानवे, ऑलमोस्ट पैंतीस हज़ार एक सौ। अब आप एनी हाउ कंडीशन, अगर आपका थर्टी फाइव फिर से टच होता है तो क्या आपको अपने ब्रेक इवन पे शिफ्ट नहीं करना चाहिए? और पहले तो ट्वेंटी रूल आप फॉलो करें, ट्वेंटी रूल अगर फॉलो हो रहा हो तो हमें पहले ही कॉल साइड को अंदर लेना है। तो thirty three nine hundred, sorry thirty four four hundred पे हमारी कॉल है, तो थर्टी फाइव फोर हंड्रेड की कॉल को देखते हैं, उसके बीच में डिफरेंस आया क्या? नहीं फ्रेंड, डिफरेंस नहीं आया। लेकिन अब आप यहाँ देखें कि हमारी इस तरफ ट्रेड ऑलमोस्ट फ्री है, खाली माइनस सेवेंटी थ्री रुपीज़ का आप देख सकते हैं लॉस हो, है हमें। इस तरफ हमारे कितने जा रहे हैं, थोड़े से ऑलमोस्ट साठ तीस नब्बे रुपये, तीस तीस रुपये। तो क्यों ना हम इस तरफ भी हमारे ट्रेड को थोड़ा सा ए वन हंड्रेड तक, अगर हमें हमारा ब्रेक इवन है तो वन हंड्रेड तक लाने की कोशिश करें। तो हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, थर्टी फाइव फोर हंड्रेड को एग्जिट करेंगे और थर्टी फाइव वन हंड्रेड को बाय करेंगे। अब आपकी ट्रेड फिर से देख सकते हैं फ्रेंड, केवल ट्वेंटी एट हंड्रेड रुपीज़ का लॉस दोनों तरफ स्क्रीन पे शो हो रहा है आपको। ठीक है फ्रेंड्स, अब आप ट्रेड को जाने दें। नेक्स्ट डे बहुत बड़ा गैप अप आया, पैंतीस हज़ार छः सौ ऑलमोस्ट का लॉस हो गया हमें। अच्छा, कई लोगों का आ, ये क्वेरी आ सकती है, एक मिनट में बैक कर दूं।
कि सर आपने ये तो आप ब्रेक इवन आने पर आप कर, एडजस्ट करने को कहते हो, आपने अभी से क्यों एडजस्ट करा? तो हम ऐसा भी कर सकते हैं, हमें कोई दिक्कत नहीं है, आप इसे एग्जिट कर दें और जैसी ट्रेड थी वैसे ही बने रहने दें। अगर आपको ये लग रहा है कि ये ब्रेक इवन आने पे हमें टेस्ट होने पे हमें ऑलमोस्ट करना चाहिए पैंतीस हज़ार या पैंतीस हज़ार एक सौ के आसपास, तो हम उस समय भी इसे एडजस्ट कर सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। आप देखें जैसे हमें क्या कहते हैं तीस मिनट बढ़ाया हमने, ये ऑलमोस्ट ब्रेक इवन आ गया पैंतीस हज़ार तैंतीस पे, और पाँच मिनट देख लेते हैं। ठीक है फ्रेंड, और अब वैसे भी हमें क्लोजिंग के टाइम पे हम ऐसे छोड़ के तो नहीं जा सकते इधर, जब इतना मार्केट अप मूव हो चुका है तो हम मॉर्निंग में अगर गैप अप लगेगा तो जैसा कि मैंने पहले ही सात सौ पे ही कर लिया था एडजस्ट, लेकिन कई लोगों के माइंड में होगा कि हम ब्रेक इवन आने पे करें या थर्टी फाइव थाउजेंड पे करें, बात भी सही है, रेजिस्टेंस है कि दोबारा अगर उस लेवल के पास जा रहा है तो हम ब्रेकआउट की सोचें, नहीं तो नीचे था ही मार्केट। तो अब ठीक है, अब तो फ्रेंड ये ब्रेक इवन पे आ गया है। अब हम थर्टी फाइव वन हंड्रेड को बाई कर लेते हैं या थर्टी फाइव हंड्रेड को बाई कर लेते हैं, थाउजेंड को, और इसको एग्जिट कर देते हैं अपना तैंतीस, थर्टी फाइव फोर हंड्रेड की कॉल को एग्जिट कर देते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, अब आप देख सकते हैं ऊपर की तरफ हमें सिर्फ बाईस सौ रुपये का लॉस है, नीचे हमें फोर्टी सेवन का दिखा रहा है। देखते हैं अगर इसमें ट्वेंटी रूल लगेगा तो हम ट्वेंटी रूल को इसमें लगाते हैं। Thirty three nine hundred, thirty three nine hundred, एक सौ सत्तर और एक सौ नवासी, हाँ बिल्कुल लग रहा है यहाँ पे हमारा, इसे हम फॉलो कर सकते हैं जिससे हमारा लॉस कम हो जाएगा। और ये thirty four, thirty three nine hundred की पुट को एग्जिट कर देते हैं। अब आप देख सकते हैं फ्रेंड ऑलमोस्ट फिर वही हम सत्ताईस सत्ताईस सौ के ऑलमोस्ट लॉस पे हम लोग हैं। अब हम ट्रेड को आगे बढ़ाते हैं नेक्स्ट डे के लिए। अच्छा फ्रेंड, आप यहाँ पे देखें हम ऑलमोस्ट वन बाई फोर चल रहे हैं, दस हज़ार रुपये का प्रॉफिट अभी भी हमारे स्क्रीन पे मैक्स प्रॉफिट शो हो रहा है और हम सत्ताईस सौ रुपये के लॉस में हैं। तो ऑलमोस्ट जो है वन बाई फोर, जबकि हमारी जो कन्वेंशनल फ्लाई होती है उसमें हम वन बाई टू से ज़्यादा आप ले ही नहीं सकते किसी भी कंडीशन में। नेक्स्ट डे बहुत बड़ा गैप अप हुआ, पैंतीस सात सौ पहुँच चुका है, लेकिन हमारी स्क्रीन पे अब किसी भी कंडीशन में सत्ताईस सौ से ज़्यादा लॉस नहीं शो हो सकता। आगे बढ़ा रहे हैं, वेडनेसडे चल रहा है फ्रेंड, रिटर्न आने को मार्केट बिल्कुल तैयार नहीं है। अब ऐसी कंडीशन में फ्रेंड हमें करना क्या है, हम कुछ नहीं कर सकते, हमारे, हमें सिर्फ और सिर्फ थर्सडे को एक्सपायरी वाले दिन ढाई बजे का इंतज़ार करना है। ढाई बजे के बाद हमें एक और ब्रह्मास्त्र है उसे हम यूज कर सकते हैं, जो मैं आपको दिखाऊंगा अगर इसमें आएगा तो, ये रिटर्न नहीं आता है तो अगर वो जो भी कंडीशन होगी उसे हम यूज करेंगे। फ्रेंड्स अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ इसे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। नेक्स्ट फिर गैप अप हुआ फ्रेंड और थर्टी सिक्स थ्री हंड्रेड हम पहुंच चुके हैं। अब हमें इतने दूर रिटर्न तो आने की उम्मीद है नहीं, तो हम इसे सीधे ढाई बजे के आसपास पहुंचाते हैं। या तो सत्ताईस सौ रुपये का लॉस ले सकते हैं और नहीं तो हम ढाई बजे के आसपास हम क्या कर सकते हैं वो मैं आपको दिखाता हूँ। तो ऑलमोस्ट ढाई बज चुके हैं फ्रेंड, इसे मैं राउंड फिगर कर दूँ। आप यहाँ पे देख रहे हैं आपकी स्क्रीन पे छत्तीस पाँच सौ पचहत्तर चल रहा है। अब आपको देखना क्या है फ्रेंड, आप यहाँ पे आए, आपकी जो कॉल की हैज थी वो आपकी थर्टी, थर्टी फाइव थाउजेंड थी। अब आप थर्टी फाइव थाउजेंड के कॉल को देखें फ्रेंड, इस समय आपका मार्केट कहाँ चल रहा है, एक मिनट फ्रेंड, मार्केट चल रहा है थर्टी सिक्स सिक्स हंड्रेड के आसपास और आपकी ये कॉल थर्टी फाइव थाउजेंड की कितनी चल रही है, पंद्रह सौ चौरासी रुपये। फ्रेंड आप ये देखें कि आपको जो यहाँ से आप हिसाब लगाएं कि थर्टी फाइव थाउजेंड का प्राइस एक्चुअल होना क्या चाहिए एक्सपायरी के टाइम पे, जब एक्सपायर होगा। ऑलमोस्ट थर्टी फाइव थाउजेंड का जो प्राइस है वो जब हम छत्तीस हज़ार पाँच सौ पचहत्तर में से माइनस करेंगे तो सोलह सौ, सॉरी, पंद्रह सौ पिचहत्तर रुपये का डिफरेंस आ रहा है और ऑलरेडी आपका प्राइस पंद्रह सौ चौरासी रुपये चल रहा है, दस रुपये एक्स्ट्रा चल रहा है फ्रेंड। तो क्यों ना हम इसे बुक कर लें भाई। अगर हम यहाँ से मार्केट किसी भी कंडीशन में, आप लोगों ने ये शायद अभी तक मेरे किसी वीडियो में ये वाली एडजस्टमेंट या मैनेज करने का मेथड नहीं समझा होगा, नहीं देखा होगा, बिकॉज हमें ऐसा इतना एक ही तरफ मार्केट इस वीक में बिल्कुल रिटर्न ही नहीं आया ना मार्केट। हमारे सब जो मोस्टली मार्केट क्या होता है भाई, बच्चे की तरह होता है, रिटर्न भी आता है, लेकिन होते हैं कुछ वीक जिसमें जो है रिटर्न नहीं आता है। अब आप इसमें देखें बिल्कुल ट्रेंडिंग था वीक, बिल्कुल नहीं आया रिटर्न, तो कोई बात नहीं, थर्टी फाइव थाउजेंड का जो प्राइस है भाई इसे तो हम बुक कर लेना।
हमें दिक्कत क्या है, हम इसे बुक करके, आप कहोगे इसे बुक कर लेंगे हमारा लॉस बढ़ेगा, तो देखते हैं हम, इसलिए मैंने ढाई बजे के बाद कहा क्योंकि इसमें तो हमारी जो इंट्रिंसिक वैल्यू तो हंड्रेड परसेंट आ गई, ये अब अगर रिटर्न आएगा तो ये भी रिटर्न आएगा, तो हम इसे करते हैं बुक, और आप इससे देखना कितना बड़ा इंपैक्ट आएगा आपके प्रॉफिट में। अगर आपकी ये करने के बाद मार्केट 200, 400, 500 पॉइंट अगर नीचे आ जाए, जो लास्ट के एक घंटे में एक्सपायरी पे अक्सर हो जाता है, तो आपको इतना बड़ा प्रॉफिट हो सकता है कि आप सोच भी नहीं सकते। हमने इसको, एक मिनट, मैंने यहाँ पे गलती कर दी, इसको एग्जिट करूँ, तो थर्टी फाइव थाउजेंड की जो मेरी कॉल थी उसको मुझे बुक करना है, और अब हमें हैज भी लेनी है, तो हैज कौन सी खरीदेंगे फ्रेंड, हम हम हैज खरीदेंगे जो हमारा एटीएम चल रहा है, एटीएम चल रहा है थर्टी सिक्स सिक्स हंड्रेड, तो थर्टी सिक्स सिक्स हंड्रेड की जो प्राइस है उसे हम बाई कर लेंगे। ठीक है फ्रेंड, अब आप यहाँ देख सकते हैं कि आपको ऊपर की तरफ बल्क में फोर्टी सिक्स थाउजेंड तक का प्रॉफिट है। क्या मार्केट लास्ट के एक घंटे में पाँच सौ हज़ार पॉइंट नहीं गिर सकता? bank nifty को आप मानते हैं कि नहीं गिर सकता? खैर ठीक है, इतना नहीं गिरेगा, हम मान लेते हैं दो सौ पाँच सौ पॉइंट तो गिरेगा। और हमारा लॉस कितना हुआ, फिफ्टी वन हंड्रेड का। हमने अपने लॉस को बाईस तेईस सौ रुपये बढ़ाया है और ये एक रिस्क लिया है। ये रिस्क की ट्रेडर्स के लिए है फ्रेंड, वरना पहली वाली कंडीशन में आपको सत्ताईस सौ रुपये मिल रहे थे, और सॉरी लॉस था, आप ऑलमोस्ट सत्ताईस सौ रुपये के लॉस को लेकर निकल सकते थे। एक वीक में अगर आपको दो हज़ार सत्ताईस सौ रुपये का लॉस हो रहा है तो उसे आप लॉस ना समझें, ये तो आपकी लर्निंग की फ़ीस है। आपको अगर मार्केट में रहना है तो आपको सीख ट्रेड करना ही पड़ेगा, वरना वो कहते हैं ना पढ़ते पढ़ते आप क्या कहते हैं आ, सब कुछ कर लोगे लेकिन ट्रेडर नहीं बन पाओगे। आपको ये मार्केट प्रैक्टिस मांगती है, आपको प्रैक्टिस चाहिए और प्रैक्टिस के लिए ट्रेड करना ही पड़ता है। अब हमारी कंडीशन क्या है इसमें कि जो हमारा हमने ब्रेक थर्टी सिक्स सिक्स हंड्रेड का लिया है, जैसे अगर मार्केट जितना रिटर्न आएगा तो हम उसे अपोजिट में बाई करेंगे, शिफ्ट करेंगे, और अगर ऊपर जाएगा तो उतना ही हम ऊपर की तरफ स्कैल्प करेंगे। मीन्स आपको समझ में आया, आप समझे कि हमारा हैज है इस समय थर्टी सिक्स सिक्स हंड्रेड का। अब अगर सात सौ जाएगा तो हम उसे छः सौ को निकाल के सात सौ वाले को बाई करेंगे, और अगर वापस आएगा तो थर्टी सिक्स सिक्स हंड्रेड को निकाल के फाइव हंड्रेड का बाई करेंगे। ठीक है फ्रेंड, देखते हैं। अब मैं पाँच पाँच मिनट बढ़ाता हूँ जिससे आपको समझ में आए। अगर ये एनी how case five hundred के बिलो आता है तो हम फाइव हंड्रेड का बाई करेंगे। ये फाइव हंड्रेड के बिलो आ चुका है फ्रेंड्स, हमें इमीडिएट बेस पे थर्टी सिक्स फाइव हंड्रेड को बाई करना है।
और इसको एग्जिट करना है, किसको, थर्टी सिक्स सिक्स हंड्रेड को। अब आप फिर से लॉस देखें, हम ऑलमोस्ट सत्ताईस सौ के लॉस के आसपास आ गए हैं, पैंतीस सौ का लॉस हमारा बचा है, ठीक है। अब हम देखते हैं अगर फिर सिक्स हंड्रेड जाएगा तो हम सिक्स हंड्रेड को बाई करेंगे, और अगर फोर हंड्रेड जाता है, ओ सॉरी हाँ फोर हंड्रेड जाता है तो फोर हंड्रेड को करेंगे। ये लास्ट में आपको कई बार बड़े प्रॉफिट दे जाता है इस टाइप का मेथड, और आपके लॉस को तो कम करता ही है। आप देख रहे हैं फोर हंड्रेड के आसपास आ गया है, फोर हंड्रेड को बाई करेंगे अब हम और इसको एग्जिट कर देंगे। अच्छा फ्रेंड, इसको एग्जिट करने की क्या आवश्यकता है, अब आप ये भी सोचें, सिर्फ और सिर्फ चार रुपये चल रहा है, जबकि हमारा टाइम है अभी मार्केट का, एक मिनट, तीन बज के पंद्रह मिनट पे हम पहुंच चुके हैं। हम इसे अगर एग्जिट ना भी करें तो सिर्फ चार रुपये तो जा रहे हैं। अगर मार्केट ने लास्ट के पंद्रह मिनट में ऊपर की तरफ मूव कर लिया तो हमें ये भी प्रॉफिट दे सकता है, चांसेस कम रहते हैं लेकिन दे सकता है ये फाइव हंड्रेड वाला भी। तो अब इसे हम ऐसे ही रहने देते हैं। अब आप देख रहे हैं फ्रेंड्स हमारी स्क्रीन पे अट्ठारह सौ पचहत्तर, या अगर आपको ग्राफ का इशू आ रहा है तो मैं इसे एग्जिट कर देता हूँ। थर्टी सिक्स आपको ironfly के हिसाब से चाहिए तो ये मैंने एग्जिट कर दिया। अब आप देखें हमारा सत्ताईस सौ रुपये का लॉस सत्रह सौ रुपये पे आ चुका है फ्रेंड। अब फिर सेम कंडीशन है, हालांकि पंद्रह ही मिनट बचे हैं, तो अब हम ऊपर की तरफ तो बिल्कुल नहीं जाएंगे, लेकिन अगर नीचे आता है मार्केट फोर हंड्रेड से थ्री हंड्रेड आता है तो इमीडिएट हम, अ, थ्री हंड्रेड को बाई करेंगे। मार्केट चार सौ बारह पे चल रहा है, चार सौ दो, और मार्केट ने उस दिन की एक्सपायरी ऑलमोस्ट थर्टी सिक्स फोर hundred के पास ली, और आपकी स्क्रीन पे ये अट्ठारह सौ दिख रहा है, जबकि आप वो जब सेटल्ड होगा होता है प्राइस तो सत्रह सौ छप्पन रुपये से ज़्यादा मैक्स लॉस से ज़्यादा आपको लॉस नहीं हो सकता। तो अब आप बताएं फ्रेंड्स कि क्या दिक्कत थी भाई, वॉलेटाइल वीक था, इससे आपको इम्पैक्ट क्या पड़ा? आपने अपने रूल्स फॉलो किए, आपको ओनली सत्रह सौ रुपये का लॉस हुआ सिर्फ अपने रूल्स फॉलो करके। तो आप क्या सोच रहे हैं कि आपको हर वीक में प्रॉफिट ही होगा? भाई मेरे पास कई बार रिक्वेस्ट आती है कि सर इस वीक का आप एनालिसिस करके बताएं या मैनेज करके बताएं, लेकिन मैं ये आप लोगों से पूछना चाह रहा हूँ कि भाई आप जो मुझे बताएंगे मैं उन वीक्स का मैनेज करके या सिमुलेट करके आप लोगों को बता दूंगा, को, कोशिश करूंगा जैसे मेरे पास टाइमिंग रहेगी या मैं फ्री रहूंगा उस समय पर। बट आप ये भी तो सोचें कि क्या हमें अपने रूल्स फॉलो करके अगर इतना सा लॉस हो रहा है तो क्या हम नहीं कर सकते इस एक वीक के चक्कर में?
क्यों? क्योंकि इस वीक में हमने ट्रेड कहाँ डाली थी? चौंतीस हज़ार पाँच सौ, थर्टी फोर फाइव हंड्रेड पे। मार्केट ने एक्सपायर कहाँ लिया? Thirty six four hundred, almost two thousand point ऊपर। तो क्या ऐसे पॉइंट्स वीक के लिए हमें ट्रेड नहीं डालनी चाहिए? फ्रेंड्स, अगर आपको कंसिस्टेंट मनी कमानी है तो आपको हर वीक ट्रेड डालनी पड़ेगी जो वीकली ट्रेड करते हैं। सेम थिंग यहाँ पर मंथली के लिए है, जिसको कंसिस्टेंट मंथली ट्रेड मंथली कमानी है तो उन्हें हर मंथ ट्रेड डालनी पड़ेगी। प्रॉफिट होगा, लॉस होगा, किसी में प्रॉफिट किसी में लॉस, ओवरऑल आप प्रॉफिट में ही होंगे अगर आप अपने रूल्स को फॉलो करते हैं, सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस की थोड़ी सी पकड़ रखते हैं, तो आपको हंड्रेड परसेंट प्रॉफिट की ही तरफ आप बढ़ेंगे। आई होप आप लोगों को समझ में आया होगा। मैं आप लोगों को बता दूं कि ये वीडियो एजुकेशनल पर्पस से बनाई गई थी, इसमें मेरा किसी को भी मोटिवेट करने का मकसद नहीं है कि आप ये करें या ना करें। सिर्फ और सिर्फ जो लोग ironfly करना चाहते हैं या option selling करना चाहते हैं उनके लिए ये एजुकेशनल वीडियो है। आप इसे अपने माइंड से सोचें कि आपको करना है कि नहीं करना। और अगर आप लोगों को इस वीडियो में लर्निंग मिली हो फ्रेंड, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक्स ज़रूर करना इस वीडियोस को। Thank you friends. और नए सब्सक्राइबर्स और जो नए लोग व्यूज़ मतलब देख रहे हैं वो लोग प्लीज़ सब्सक्राइब भी करें। Thank you, bye bye.